नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए GENERAL KNOWLEDGE के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन साबित होंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लें। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर ही जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन है आज का हमारा, भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए राष्ट्रीय stock exchange, option B O T C E I, option C Delhi stock exchange and option D Bombay stock exchange. तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा option D Bombay stock exchange. ठीक है, तो इसके लिए दोस्तों बोलते हैं बम्बई स्टॉक एक्सचेंज, जो कि भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ऑप्शन हैं आपके, option A Ajmer, option B Shri Ganganagar, option C Jaipur and option D है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा ऑप्शन सी जयपुर में। और जयपुर के लिए दोस्तों पिंक सिटी भी बोलते हैं, ये राजस्थान में स्थित है। तो जो प्रतिवर्ष दोस्तों हाथी महोत्सव मनाया जाता है वो जयपुर में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए 1969, 1973, 1962 एंड 1965। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए 1969। जी हाँ दोस्तों, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो है वो सिनेमा क्षेत्र में दिया जाता है और इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है क्वेश्चन नंबर फोर, एलिफेंटा की गुफा मुख्य रूप से किस वंश से संबंधित हैं? ऑप्शंस हैं चेर वंश से, ऑप्शन बी चालुक्य वंश से, ऑप्शन सी राष्ट्रकूट वंश से एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना यह है कि एलिफेंटा की गुफाएं हैं जो वो मुख्य रूप से किस वंश से संबंधित हैं। ऑप्शंस मैं आपको बता चुका हूं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन सी राष्ट्रकूट। ठीक है, जो एलिफेंटा की गुफाएं हैं वो राष्ट्रकूट वंश से संबंधित हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? ऑप्शंस हैं मैसूर, मुंबई, दिल्ली या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए मैसूर। जी हाँ दोस्तों, केंद्रीय भाषा भारतीय संस्थान है मैसूर में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो की पीडीएफ फाइल अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो हमारे Telegram Channel और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार यंत्र पूजा के रूप में मनाया जाता है? तो ऐसा कौन सा त्यौहार है भारत में जो यंत्र पूजा के नाम से मनाया जाता है, मतलब जिसमें हथियार हथियारों की, गाड़ियों की, व्हीकल्स की पूजा होती है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा ऑप्शन ए विश्वकर्मा जयंती। जी हाँ दोस्तों, विश्वकर्मा जयंती के लिए पूरे इंडिया में मनाया जाता है और इस दिन हमारे घर में जो हथियार होते हैं, हमारे गाड़ियाँ होती हैं, उनकी पूजा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत का सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? ऑप्शंस हैं अंकोर वाट मंदिर, ऑप्शन बी तिरुपति बालाजी मंदिर, ऑप्शन सी मीनाक्षी मंदिर एंड ऑप्शन डी रंगनाथ स्वामी मंदिर। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी रंगनाथ स्वामी मंदिर। जी हाँ दोस्तों, भारत का जो सबसे बड़ा मंदिर है वो है रंगनाथ स्वामी मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, पाकिस्तान में एकमात्र स्वामीनारायण मंदिर कहाँ स्थित है? तो एक मंदिर है भारत का, एक मंदिर है स्वामीनारायण, जिसका नाम है स्वामीनारायण मंदिर, वो स्थित है पाकिस्तान में। तो वो कहाँ पर स्थित है, पाकिस्तान के किस प्रांत में स्थित है? ऑप्शन है आपके पेशावर में, इस्लामाबाद में, कराची में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा ऑप्शन सी कराची में। जी हाँ दोस्तों, स्वामीनारायण स्वामीनारायण मंदिर जो है वो पाकिस्तान के कराची में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म कौन सी थी? भारत में बनी पहली रंगीन फिल्म कौन सी थी? ऑप्शंस हैं Kisan Kanya, option B Kismat, option C Alam Ara and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए किसान कन्या। जी हाँ दोस्तों, भारत में जो पहली रंगीन फिल्म बनी थी उसका नाम था किसान कन्या। ठीक है, तो क्वेश्चन अभी एक और बचा है आपके लिए दस नंबर क्वेश्चन। उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि दोस्तों इस वीडियो में जो भी क्वेश्चंस हैं एक से एक सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम्स में आपको देखने को जरूर मिलेंगे। तो दोस्तों मैं अपने चैनल पर डेली जीके की एक वीडियो डालता रहता हूं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे मैं जैसे ही वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आपकी जो जीके की तैयारी है वो अच्छी तरीके से हो पाए। तो दोस्तों चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस, भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय यानी कि म्यूजियम, इंडियाज लार्जेस्ट म्यूजियम कौन सा है? ठीक है, ऑप्शंस हैं आंध्र प्रदेश प्रादेशिक पुरातत्व संग्रहालय, ऑप्शन बी निजाम का संग्रहालय, ऑप्शन सी भारतीय संग्रहालय कोलकाता एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश प्रादेशिक पुरातत्व संग्रहालय। ठीक है, ये जो संग्रहालय है दोस्तों आंध्र प्रदेश प्रादेशिक पुरातत्व संग्रहालय, ये भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर ऑप्शन ए होगा। तो ये थे आज की वीडियो के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर आपके लिए GENERAL KNOWLEDGE, करंट अफेयर्स और गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशंस लेकर आता रहता हूं। तो अगर आप भी चाहते हैं सरकारी नौकरी पाना तो आपके लिए यहाँ पर उसकी नोटिफिकेशन भी मिलेगी कि कौन किस विभाग में भर्ती निकल रही हैं और आपके लिए उसकी तैयारी के लिए मटेरियल भी मिलेगा। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को भी आप जरूर डाउनलोड करें, वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों फिनिश करते हैं आज की वीडियो और कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।